समय की करवट के साथ ही अनेक पेगंबर, सूफी संत और फकीर इस पावन भूमी पर अवत्रित हुए जिनोंने कोमी एकता और सोहर्थ को बनाई रखने के लिए अनेक कलामों, कविताओं और वाणियों के मादम से जन जन को जागरू किया और एक जन मानस को एक सूत्रों में बांदने के लिए मिसाल कायम की इसी कड़ी में आज बात हम कर रहे हैं केथल के बाबा शाह कमाल का नाम भी सभी धर्मों के लोगों को बड़ी श्रद्धा तथा भक्ती भाव से लियते हैं आपको बता दे कि केथल लगर के जवार पार्क में स्थित्य है बाबा की मजार है जहां हिंदू और मुश्लिम सभी माधा ठेकने आते हैं यहां की जो खास बात है वो है कि रूर्स मेले के अंदर जो चादर पहली चड़ाई जाती है वो हिंदू की तरफ से चड़ाई जाएगी हर वीरवार को यहां पर हुजूम उमड़ पड़ता है लोगों की बड़ी शंखाया यहां पर देखने को मिलेगी जो श्रद्ध भाव से यहां चादर चड़ाने आते हैं और यहां की जो खास बात है वो यह है कि इस मजार की देखबाल हिंदू पुजारियों जवादा की जाती है और यहां मानेता है कि जो भी चादर चड़ाता है चाएग वो हिंदू या मुसल्मान हो उसकी मनुकामना चरूर पूरी होती है यह दरगा हजरत बाबा शाह कमाल कादरी तदा दूसरी उनके पौतर शाह शेकंदर कादरी की है और यह दरगा पांसो पैंतिस वरस पुरानी बताई जाती है बाबा शाह कमाल कादरी लगबग 440 वरस पहले यहां पर बगदाद से यहां आए थे आप देखें हैं पलपल के ये विशे सिर्फ हो मैं उस जमाने से जानता हूं जब यहां पर आज भी नहीं आता था तो वह का है ना ने कि अब सोचता हूं दिल ही दिल में पूछता हूं लोगों से लोतरा सोचता हूं दिल ही दिल में पूछता हूं लोगों से वो सांचे जिसमें इनसा ढलते थे वो सांचे किसने तोड़ दिये आज बहुत कभी मसूस होती है मेरे यार दोस्तों की चोजरिर दीशिज बावा कलवन शाह गुफता जी सब चले गए जाने वालों हम भी है तो और चाहे आदमी से कुछ नहीं होता खुदा जब तक न चाहे आदमी से कुछ नहीं होता मुझे बालूब है मेरी खुशी से कुछ नहीं होता तज्यूब है तेरे बंदे तेरा इंकार करते हैं खुदा है ही नहीं तज्यूब है तेरे बंदे तेर सब्सक्राइब गवाई चाहिए अचाइब कर दोड़ा करना है। पूरी करदा तो ने वह ए शाड़ी पीर निया आपते हैं आप तो आज तो आज तो आज़ा है जी सूर्थगर तसील है हमारी मनुकामना पूरी होती है इसलिए हम महारे को तीन साल हो गए चार साल हो गए आते हुए चार बार आचुका हूं मैं महारे मनुकामना पूरी होती है इसलिए सूर्थगर गाम सटा दोजी भी हिंदू है सरतारगर